Hello dear student, previous video में मैं आपको कंप्यूटर के बारे में, कंप्यूटर सिस्टम के बारे में बताई थी। ये मेरा सेकंड वीडियो है और इस वीडियो में मैं आपको हमारे नेक्स्ट टॉपिक के तरफ ले चलूँगी, जिस जो टॉपिक है a look on some input devices. But input device बताने से पहले मैं ये बताऊंगी डिवाइस टू टाइप्स के होते हैं, आउटपुट और इनपुट डिवाइस, जिसके हेल्प से हमारा सिस्टम काम करता है। आउटपुट डिवाइस हम के बारे में मैं बताऊंगी। आउटपुट डिवाइस वो होता है जो हमें रिजल्ट दे, जो हमारा रिजल्ट दे, हमारे कैलकुलेशंस को या हमारे जो भी रिजल्ट्स होते हैं उसको दे, उसे हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। जैसे कि आउटपुट डिवाइस के फॉर एग्जांपल में हमें प्रिंटर, प्रिंटर ले सकते हैं। आउटपुट डिवाइस के एग्जांपल में स्पीकर ले सकते हैं। आउटपुट डिवाइस के एग्जांपल में मॉनिटर ले सकते हैं, क्योंकि इस पे हम कोई भी कैलकुलेशन करते हैं तो रिजल्ट हमारा मॉनिटर पे देता है। कुछ प्रिंट करते होते हैं तो प्रिंट हमारा आउटपुट के तौर पे प्रिंटर से देता है। स्पीकर गाने सुनने के टाइम जब हम गाने सुनते हैं तो स्पीकर हमारा हेल्प करता है, हम तक उसको सुनने में, पहुंचाने में हेल्प करता है। इसलिए स्पीकर, मॉनिटर, प्रिंटर ये सब आउटपुट डिवाइस हुए। In the same way input device, input device वो होता है जिसे इनपुट करने में मीन्स हमारे कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने में काम करता है। लाइक like, हमें कुछ कैलकुलेट करना है, जैसे कि two plus two, two plus three, तो टू प्लस टू ये हम कीबोर्ड के थ्रू ही कंप्यूटर पे टाइप कर पाएंगे। तो ये हमारा इनपुटिंग मेथड हुआ। हम कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि टू प्लस टू वो करके हमारा कैलकुलेट करे। प्रोसेस सीपीयू के द्वारा होगा और हमारा रिजल्ट मॉनिटर पे आएगा। तो ये हमारा पूरा एक, एक वे है हमारा कैलकुलेशन करने का, इनपुट, आउटपुट और सीपीयू के थ्रू हम प्रोसेस करते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे two plus two equal to four होएगा, तो ये, ये और ये, जैसे टू, टू प्लस और टू, ये हम इसको इनपुट कर रहे हैं, मीन्स इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं।
इक्वल टू ये कीबोर्ड से ही होता है, बट इसके बाद फोर होता है और इसके बीच का जो टाइम होता है लगा हुआ, ये हमारा सीपीयू के थ्रू प्रोसेस होता है और एक प्रोसेस के बाद में हमारा रिजल्ट मॉनिटर पे फोर आ गया। तो इस फोर को हम आउटपुट बोलेंगे, जो हमें रिजल्ट दिया। और जो फ्यू सेकेंड्स फ्यू सेकेंड्स नहीं, एक बहुत ही कम टाइम में जो सेकंड्स भी नहीं होता हमारा रिजल्ट दे देता है कंप्यूटर। तो हम इनपुट करते हैं, कंप्यूटर प्रोसेस करता है सीपीयू के थ्रू और रिजल्ट देता है आउटपुट। तो ये हुआ इनपुटिंग, ये हुआ प्रोसेसिंग, जो इसके बीच का टाइम लेके सीपीयू प्रोसेस करता है और हमारा जो ये रिजल्ट आया ये हो जाता है हमारा आउटपुट। तो इससे आप समझ गए कि कैसे हम कंप्यूटर सिस्टम में इनपुट हो इनपुटिंग करते हैं, फिर हमारा सीपीयू के थ्रू प्रोसेस होता है और हमारा रिजल्ट मॉनिटर पे शो करता है। इसलिए रिजल्ट शो करता है तो उसे हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। कीबोर्ड से हम इनपुट करते हैं, मीन्स इंस्ट्रक्शन देते हैं, कुछ भी क्लिक करना होता है, नंबर डालना होता है सिस्टम में तो हम कीबोर्ड के थ्रू करते हैं, इसलिए कीबोर्ड हमारा इनपुट हो गया और सीपीयू प्रोसेस करता है, इसलिए हमारा सीपीयू प्रोसेसिंग डिवाइस होता है। Thank you.